नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज़ चौवालीस, मैं हूं भावना शर्मा आपके साथ। पूरे उत्तर भारत में कड़ाके की सर्दी का कहर जारी है। ऐसे में लोग अपना बचाव करने के लिए हर संभव प्रयास करते हैं। सर्दी से बचने के लिए लोग हर तरह के जुगाड़ करते हैं। दिन में गर्म कपड़े पहन रहे हैं तो रात को रजाई और कंबल में लिपट कर सो जाते हैं। ऐसे में कुछ लोग ठंडी हवाओं के कहर से बचने के लिए मुंह ढककर भी सोते हैं। ऐसे सोने में बहुत आनंद मिलता है, गर्माहट भी मिलती है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि आपकी ये आदत आपके ऊपर कई नुकसान का बोझ लाद सकती है? सर्दियों के मौसम में मुंह ढककर सोने से न सिर्फ ये कई स्वास्थ्य समस्याओं की वजह बन सकता है, बल्कि ये आपकी खूबसूरती भी छीन सकता है। तो चलिए आज हम आपको सर्दियों में मुंह ढक के सोने के कुछ नुकसान के बारे में बताते हैं। मुंह ढककर सोने से दिमाग को सही मात्रा में ऑक्सीजन नहीं मिल पाती है, जिस वजह से सर दर्द, जी मिचलाना और दूसरी समस्या भी गले लग सकती है। ये समस्या एक से दो दिन में पीछा तो छोड़ देती है, लेकिन ऐसा बार बार होना हेल्थ के लिए अच्छा नहीं है। एक्सपर्ट्स के अनुसार शरीर को पांव से लेकर सर तक ढककर सोने से फेफड़ों पर सबसे ज्यादा बुरा प्रभाव पड़ता है। अगर कोई रोज छह से आठ घंटे तक एक महीने तक इस तरह सोता है तो उसके फेफड़े सिकुड़ने शुरू हो जाते हैं, यानी गैस एक्सचेंज का जो काम है वो पूरा नहीं हो पाता है। मुंह ढककर सोने से उचित ऑक्सीजन शरीर को नहीं मिल पाती है, जिससे दम घुटने जैसी समस्या होने लगती है। इस वजह से नींद भी डिस्टर्ब होने लगती है और ऐसे में फिर दूसरे दिन आप सुबह उठकर ताज़ा महसूस नहीं कर पाते। अकेले रहने में दिक्कत होती है, साथ ही काम में जी नहीं लगता। अगर परिवार में कोई अस्थमा या हार्ट की परेशानी से जूझ रहा है तो ऑक्सीजन की कमी उनके लिए गंभीर स्थिति पैदा कर सकती है। कई बार इसी के चलते लोगों को हार्ट अटैक भी आ जाता है। मुंह ढककर सोने के और भी कई नुकसान हैं, जैसे जब आप मुंह को ढककर सोते हैं तो रजाई से ऑक्सीजन अंदर नहीं आ पाती है और ना ही खराब हवाएं रजाई से बाहर निकल पाती हैं। हवा अशुद्ध होने की वजह से आपकी स्किन का रंग फीका पड़ने लगता है। सर्दियों में कई लोगों की स्किन काली पड़नी शुरू हो जाती है, जिसकी सबसे बड़ी वजह यही होती है। इस तरह सोने से ब्लड सर्कुलेशन पर बुरा असर पड़ता है। ब्लड सर्कुलेशन ठीक से नहीं होने की वजह से चेहरे पर पिंपल्स और एक्ने की समस्या पैदा हो जाती है, जो आपकी खूबसूरती में दाग लगाने की भूमिका निभाते हैं। इसके अलावा मुंह ढककर सोने से स्किन को सांस लेने में दिक्कत होती है। स्किन के सांस ना ले पाने से रोम छिद्र सही तरीके से खुल नहीं पाते हैं, जिस वजह से चेहरे पर झुर्रियां आने लगती हैं और शरीर समय से पहले बूढ़ा लगने लगता है।
बता दें कि जो लोग sleep एपनिया की बीमारी से जूझ रहे हैं उन्हें ऐसी स्थिति में सांस लेने में तकलीफ होती है। इस कारण से व्यक्ति की नींद पूरी नहीं हो पाती और उनका वजन भी बढ़ने लगता है। sleep एपनिया एक ऐसी बीमारी है जिसमें सोते समय व्यक्ति को सांस लेने में दिक्कत होती है। इस वजह से व्यक्ति की नींद में ही सांस रुक जाती है और उन्हें पता नहीं चलता। डॉक्टर कहते हैं कि नींद में सांस रुकने की तकलीफ कुछ सेकंड से लेकर एक मिनट तक हो सकती है। इस बीमारी से ग्रसित लोग जोर जोर से खरांटे लेने लगते हैं। हालांकि जरूरी नहीं है कि जो व्यक्ति खरांटे ले वो इस बीमारी यानी sleep एपनिया से ग्रस्त हो। अगर आपको भी रजाई कंबल से मुंह ढककर सोने की आदत हो गई है तो कोशिश करें कि इस आदत को समय रहते बदल लें। अगर ऐसा करने से आपको तकलीफ हो रही है तो रजाई को मुंह तक ढकते समय मुंह के थोड़े हिस्से को रजाई से बाहर रखें ताकि आपको सही मात्रा में ऑक्सीजन मिल सके। अगर आप ऐसा करेंगे तो ये समस्याएं आपका पीछा नहीं करेंगी। आपकी सेहत से जुड़ी और महत्वपूर्ण जानकारी के लिए देखते रहिएगा न्यूज़ चौवालीस। नमस्कार।